आयो बहुत बढ़िया पुजा गी अपि नायू तो सब्सक्राइब पाने संकर्णाभन आप प्रदोस्तों शॉबब्र दोस्तों सुद्द मेरे ने बिलोग में नौबध गया विजा बाता जाता है पार्किंग में देखे एक्सल के उधर काम हो रहा है तो अभी पर एक दो दिन टाइम लगेगा भाई क्योंकि आज खूल के जाएगा फिर बन के आएगा रिपेरिंग होगा है चेंज होके आएगा में एक दो दिन का समय लगना वला है अभी आम लोग का तो चलिए बटे- दोनों भाई के लिए हम लोग के लिए बहुत है अब दर में हमारा चावल चड़ गया है चलिए तो भाई चिकन बनाने का तयारी करते हैं कलनड तो बहुत ने को बहुत भाई हम को बहुत बहुत है नहीं दास दिन ख़डा रहे तो भाई आज गाडी में हमारा बहुत सारा काम हो रहा है आप लोग देख सकते हैं, सारा टाइर अंदर बाहर करना है, मुनाजिर भाई भीड़े हुए हैं, और, भाई एक और लंबा काम हमारा निकल गया है, आप लोग देख सकते हैं, अजो ट्यूब है ना, तूट गया है अब इसके लिए क्या है हमको जाना पड़ेगा गेरेज में इसका वहीं पर काम होगा तो दोस्तों अभी हम गोडाउन के अंदर में आ चुके हैं रेसम सिंग के रहेज मतलब इंडिया का बहुत बड़ा के रहेज समझे इसका ब्रांच भर जगा मिल जागा आपको महरास्टा में भी मिलेगा इधर आप 36 गड़ तरब चल जाएगा उधर भी इसका ब्रांच मिले जाता हुग जाता है प्रोब्लम यही है स्यल्ड焗ा घजाता है तो एक लिव стр ट सदाट कर्वा है वह नुझेगा रहाई ऩह ओं नहीं दो क्याक्या यहां पे सचाव जागा फैथके काम जब घूड़ है अइस यह जो लिबिट हों लिफ्ट हो जाता है खाली गाड़ी में ऑटोमेटिक उठ जाता है और जब इस पर 10 टन से प्लस लोड होगा ना तो अटोमेटिक है बैठ जाता है इसका सिस्टम बनाया हुआ है इसे ही साब का तो देखें यही वाला जो एकसल है फट गया आप लोग देख सकते हैं पूरा ट पर आगिया है और अब काम चालू होने में जो टाइम लगेगा उसके बाद में समान आने का देरी है अग्सल वगेरा साथ है कि नहीं है हमको भी आइडिया नहीं है अभी इसका बहुत है में बोस आया नहीं है मुनाजिर भाई हमारे पगड़ियों बांद गए था बीड़ कि चलिए लग रहा है दो तीन दिन का मरजाद है यहां पर हम लोग का लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं जो है अब देखते हैं सहाब लोग आते हैं तो कब तक बोलते हैं क्योंकि एक दिन का काम हमारा और बच गया पीछे केविन का अगर यहां पर टाइम जादा लगेगा ना तो केविन का काम जाके करा लेगे तो ठीक है दोस्तों बने रहे वीडियो में दोस्तों ये ना एक हमसे का में एक हजार्टन का क्रेन हो गाए का टाने वाला एक लोवाट के उपर अभी तक गाड़ी के उपर ही है इसा पूरा काम से को यह सथा पचास टन से उपर ही यहे वजन है इसका। अब इसको उतारने के लिए इतना क्रेन का खर्चा करेगा ना उससे अच्छा है कि यहीं पर इसी के उपर लदा-लदा काम हो जाएगा इतना बड़ा-बड़ा मसीन का यहां पर वर्क होता है देखिए सब सारा सिस्टम इसी का है भईया तो भाईया अभी देखिए हमारा गाड़ी का काम लग गया है मिस्तिरी जी भीड़ गया है यहां पर खूल जागा एकसल उसके बाद में जागा अब देखते हैं कब तक हो आएगा फिर लेकर जाएगा इसको यहां से मलें यहां पर सिर्फ खोल और फिटिंग होना है बागी रेडी होके बाहर से मट्रियल आ जागा यह बड़ा जहमेला है जी सिंपल गुला नहीं है आप लोग देख सकते हैं अलब पूरा गुला में ओ मारा हो गया है बढ़िया ताजा मिल गया था इसको मेरिनेट करते हैं कि जब तक चावल बनेंगा तक तक इसमें मसाला हो गया था सान के हम रख लेंगे तो भाई इसमें डाल देते हैं थुड़ा हल्दी गुल की जीरा का पाउडर डाल देंगे हैं अब बढ़ियां से इसको मिला के रख देंगे सका यह अग्या ना भाई यह हमारा चिकन बहुत ला जवाब होनेगा था बढ़िया कि इसको मसाला सां दिया जब तक चावल बनेंगा ना दसमें चावल में तक तक अपना बढ़ियां से मेरिनेट होते रह गया चलिए इसका रेड़ी हो गया है अब आके बुलश्स लसुन प्याज हो गया है इधर लसुन में चाबी हो गया है इधर चीकन मेरी नेट होने के लिए छोड़ दिया थे देखिए चलिए बनाते हैं लाहिम डालते हैं तेल बस तेल नहीं ज्यादा दालेंगे भाई तो भाई प्याज हमारा देखिए हलका लाल हो गया है पूरा लाल नहीं किया है क्योंकि इसके साथ मैं यह भी भूजाएगा लसुन और मिर्चा जो हमारा कूटा हुआ है इसको पूरा लाल करने से नहीं जल जाता है ताथ में दोज़ा जाएगा चलिए भाई प्याज हमारा रसूम अगर तो तयार हो गया है इसमें डालते हैं चिकन क्वाँ जान अगरों कि इसके सांड़खा जान करो ाड़ा है बह्ता है तो भाईयो चिकन हमारा बढ़िया से पुझा गया है अब डालते हैं इसमें देखें मसाला ये गरम मसाला है मिक्स मसाला है ये गोल की जिरा का पाउडर है हेल्दी पाउडर और ये रेस्टोला चिकन मसाला इसको डाल देते हैं कर देदे पानी डाल दें एक तो मसाला के जलने लगेगा हाए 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 ये बाइब कोफे लगतीत चया में आपकता झाल ये लेडियों कि बखाए है ये लेढ़ राव प्रुिंग कि शास तो भाईयों मसाला हमारा देखिए बहुत बढ़िया मुझा लिया है चिकन के साथ अच्छे इसमें चालते हैं पानी ते मसाला लगा सकते हैं तो भाई अब जल जागा ज्यादा जलाना भी चीज नहीं है तरी के लिए की सा पानी रसना डाल जा रहा है अब देख सकते हैं चिकन कितना बढ़ियां से बन रहा है बस दो चार मिनाट और इसको बलने देंगे ताकि तरी और थोड़ा गाडा हो जा इसके बाद में गैस को बंद कर रहे हैं तो मतलब जैसा हम बना इस तरीका से कभी बना के देखिए चिकन बहुत मजा आएगा बहुत मैठ को बाएगा बना पहले जमने करékदे बनाये बहुत मस्त बनता है मैं हम को सब्सक्राइबर वाई यह बता आए रहे से इसके लिए ऊज सब्सक्राइबर और देख रहे है तर देखते हैं कैसा इसा बनता है के ऑशिकर तो से तिसाना हमारा बताता है यिवी बंता जाज और भाई दिन का साअधे बारा बच गया खाना भी हमारा बन गया चलिए भाना खाए जा क्योंकि हो सकता है खाना खा गये हम पूंत मिधला मोटर भी जाना पहते हैं ठाटा मोटर में भोड़ा सा काम है ऑलाइमेंट का अच्छा रहेगा मेरे लिए ने तो के लिए भी गाड़ी खड़ा हो जागा फिर थाली निकल गया है मुनाजीर भाई कर थाली निकाल देते हैं भाई ने तो मुनाजीर भाई बोलेंगे कि अपना निकाल लिया हमारा निकाला ही नहीं क्या करें गुरू देखना पड़ता है ना नहीं मुनाजीर भाई ना प्रच जो बाता है तो भाई खाना अमारा भी निकल गया देख सकते हैं इधर सलाद भी काट लिया है टमाटा रोट प्याज चलिए भाई अब खा के टेस्ट किया जा इसको देखने में तो बहुत लाजवाब लग रहा है भाई खाने के बाद ही पता चलेगा बहुत मस्त है तरी तो इतना सांदार बना ना भी जाग तो मनाजिर जी अब बताईए टेस्ट करके क्या हल चल है क्या कमी है क्या ज्यादा आप ही न बताईएगा देखें हमारे मुझसे तारीफ करने से नहीं हो गया बनाजिर बाइब क्या है कमी है कुछ थीक बनाएगा बहुत बढ़िया बना बनाएगा अरे बाई देख लिया न बाई मतलब अच्छा नहीं बनाए गुरू नाजिर भाई का मुझसे सचाई निकल गया चले कोई बात ने नेक्स टाइम नाजिर बाई बनाएगे तो दोस्तों आभी खाना अगरे हमारा हो गया है और हम लोग को चलना है मिखला मोटर में ठीक है दोस्तों ब्लोक हमें पर एंड करते हैं मिखले मिलेने चुदक में तब तक के लिए जय हिन जय बारत